नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो आपको दिखाएंगे जो फार्म से बच्चियां हमने परचेज करी हैं जैसे कि आपने दो दिन पहले भी वीडियो देखा था उसमें डिरेक्ट फार्म पे हमने बच्चडियां दिखाई थी जो आठ बच्चडियां जा रही थी यूपी वीडियो में हमारी रहेंगी तकरीवन 20 बच्चडियां जो क wiping फार्मस से स्लेक्चं करके दो दिन में हमारा से कंप्लिट हुआ है और दो दिन में बीस बच्चडियां हमने आउनलाइन उर्डर करके दी हैं सारी बच्डियां चार से पांच मिंना की प्रेग्चन हैं और सारी ही breeded animals हैं कोई भी ऐसी नहीं है जो आपको लगेगी कि हाँ भी फार्म से नहीं करीदी हुई विद्ध रिकॉर्ड जिनमें की ज्यादतर बच्छियां जो हैं ABS, Denmark और St. Genetics के सीमन की हैं CRI के सीमन लगे हुए हैं और बहुत सारी बच्छियां इन में WWS के सीमन से भी प्रेगनेंट हैं तो अगर मानी जाए तो ऐसी बच्छियां ब्रीड के इसाब से मैं बताता हूँ 30-35 लिटर सेकिंड लक्टेशन में दे देंगी फर्स लक्टेशन 25-30 के बीच भी रहें तो बहुत अच्छा है इनका अब बात करते हैं कि प्राइस रेंज के उपर पिछली वीडियो में मैंने प्राइस रेंज आपको पताया भी था कि 75,000 की एवरेज रही है तो वही वीडियो देखके हमें फार्मर्स ने कॉंटेक्ट किया था और टोकन एडवांस वगएर डलवा दिया था कि हमारे लिए 20 इस बचली आप सेलेक्शन करो तो हमने अपनी पूरी जो नॉलेज है उसको यूज करके एनिमल्स की सेलेक्शन की आपके सामने ही एनिमल्स आज पारम पर आ चुके हैं और कितने साफ सुंदर और बड़िया ब्रीड में दिख रहे हैं तो इन एनिमल्स की हमने जो एवरेज एमांट दի है वो दिए 75,000 पोर जिनमें की सभी बच्चियों की एवरेज जो इल्ड मतलब मान के चलो की पांच महींने की लगबग की प्रेगनेट है कोई 4 की भी है और कोई 6 की भी है तो पांच की एवरेज मान के चलो 5 मनत की प्रेगनेट और हाइट जञेए वाधर में जो BCS होना चाहिए विल्कुल कंप्लीट है बच्चियों में दो तीन चीजें हम जरूर चेक करके लेते हैं कि इन में पहली बात तो है कि जो भी डिलिवरी डेट टाइम होता है तो एक बार प्रेगनेंसी हम डॉक्टर से हाथ दलवा के जरूर चेक करके लेते हैं कि आगे वा अपने अपनी एक्सपीरेंस से चेक करते हैं किसी को थोड़ा कम किसी को थोड़ा ज्यादा भी लग सकता है तो बच्चियों की यह फेस कॉल्टी जो है ना वह आपको सामने दिखेगी कि टैग नंबर जो दिए गए हैं टैग नंबर के हिसाब से इनका सारा रिकॉर्ड मिल कि हर टाइम जर्सी अवेलेबल नहीं है अगर बीस बच्चियों में हमने तीन से चार बच्चियां जर्सी करके दी हैं वो भी इसलिए क्योंकि हमें अच्छे लॉट में मिल गई थी एक दम साथ में तो यह हमारे खुद की फार्म की तैयार की हुई बच्चडी है इसकी मैं अच्छी करेगी अभी तकरीबन साथे चार फीट की हाइट में थी और खीरी मिल्क टीथ में हैं बच्चडी यह देखो फेस को अल्टी कितनी सुन्दर है और आप लोग भी ब्रीडिंग अच्छी देखो अच्छी तरह से करके उनको फीडिंग अच्छी देखे उनकी में बच्चडी को तयार करके हीट में आ जाना चाहिए तो यह सारे क्रेक्टर आप देखो कि बच्चडी स्किन कितनी अच्छी है उसकी बिल्कुल भी पेट नहीं निकला हुआ यह भी बच्चडी डैन्मार्क की हमने खुट तो यह भी हमने साथ में दिये तो यह भी बच् से आई थी तीन-चर महिने की थी तो उसके बाद हमने जो डाइट शुरू की है उसमें साइलेज पहली बात तो आती है साथ में काफ स्टार्टर फिर आठ महिने की एज के बाद काफ ग्रोवर और साथ में डेरी प्रोटीन शुरू कर दिया हमने और डी वार्मिंग हर 15 दिन की दिया था हमने 20 अनिवल का तो यह मारस्टर जा रही है 20 बचड़ी है और दो गाड़ी पूरा महल है और फार्मर ने भी अच्छी मतलब टाइम दिया था हमने की दो दिन में हमने सेलेक्शन करके उनको दे दी वीडियो देखने के लिए सबी का बहुत बहुत थन्यवाद झाल